नमस्कार दोस्तों, आप सबका फिर से स्वागत है हमारे पेज पे। आज एक स्पेशल डे है, इसलिए मैंने सोचा रेसिपी स्टार्ट करने से पहले आप सबसे एक डायरेक्ट इंटरेक्शन कर लूँ। क्या है special day? Happy newyear! Wishes सुन के भाग मत जाना। मेरी फुल रेसिपी वीडियो देखना और फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर करना। Tata, bye bye.
नमस्कार दोस्तों, आज की हमारी रेसिपी है soojikeladdu. newyear में मेहमान बहुत आते हैं, इसलिए मैंने सोचा आप सबके लिए एक रेसिपी मीठे में बनाई जाए। इसके लिए हम लेंगे दो नारियल। नारियल के छोटे-छोटे पीसेस कर लेंगे ताकि आराम से ग्राइंड कर सके। यहाँ पे मैंने नारियल की पीसेस पहले से तैयार रखी है ताकि वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो। वैसे तो नारियल के पाउडर निकालने के तरीके बहुत सारे हैं, मुझे मिक्सी का तरीका ज़्यादा सिंपल लगा। आपको जैसा कन्वीनियंट लगे आप उस तरीके से नारियल के पाउडर निकल सकते हैं। अब कढ़ाई चढ़ा लेंगे चूल्हे पर। कढ़ाई थोड़ा गर्म होने पर दो चम्मच घी ऐड करेंगे। साथ ही ऐड करेंगे आधा किलो sooji. दोस्तों, मीठे laddu बनाने का इससे सिंपल तरीका हो ही नहीं सकता। वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा और वीडियो पसंद आए तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। sooji का रंग जब हल्का सा लाल हो जाए तब इसको निकाल के अलग से रख लेंगे। दोस्तों, आपसे एक रिक्वेस्ट है, आपको अगर इस रेसिपी से रिलेटेड कोई भी सवाल हो या कहीं पे भी आपको डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में आप आपका क्वेश्चन अपडेट कर सकते हैं। मैं पर्सनली आपके कमेंट्स पे रिप्लाई दूंगी। अब जो नारियल हमने ग्राइंड करके रखा था उसे पकाएंगे। सारे नारियल ले लेंगे कढ़ाई में। साथ ही हम ऐड करेंगे 250 ग्राम चीनी। चीनी की मात्रा आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। जिनको मीठा ज़्यादा पसंद है वो चीनी की मात्रा को ज़्यादा बढ़ा सकते हैं और जिनको मीठा कम पसंद है वो थोड़ा कम चीनी इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पे मैं सजेस्ट करूँगी, मैंने जितनी चीनी इस्तेमाल की है आप भी उतना ही करें ताकि laddu बनाते समय इसमें स्टिकीनेस रहे। स्टिकीनेस के लिए हम इसमें दो चम्मच अमूल पाउडर यूज़ करेंगे। यहाँ पे अमूल पाउडर ऑप्शनल रहेगा। हल्का सा इसको मिक्स करेंगे और फिर इसमें sooji ऐड करेंगे। sooji ऐड करते वक्त ध्यान रहे, इसमें sooji धीरे धीरे से ऐड करना है और कंटिन्यूअसली नारियल में मिक्स करते रहना है। वीडियो कैसे लग रहा है दोस्तों, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। ये देखने में जितना ही अच्छा लग रहा है वो उतना ही Tasty और उतना ही हेल्दी है। वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलिएगा। और जो भी ये वीडियो पहली बार देख रहा है, हमारे उस दोस्त को रिक्वेस्ट है कि अगर आप Facebook पे इस वीडियो को देख रहे हो तो वीडियो को लाइक और पेज को फॉलो करना मत भूलिएगा। और अगर आप इस वीडियो को YouTube पे देख रहे हो तो पेज को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। दोस्तों, हमने यहाँ पे आधा किलो sooji जो हमने पहले से ही घी में तल कर रखा था उसे धीरे धीरे करके ऐड कर लिया है। तो बस हमारी laddu बनाने की सामग्री हो गई है तैयार। अब हम कटोरी में दूध लेंगे और हाथों को दूध से गीला करते हुए laddu बनाना शुरू करेंगे। आज की कुकिंग टिप यही है दोस्तों, laddu बनाते समय ठंडी दूध का इस्तेमाल करें ताकि आपके हाथों में गर्माहट ना लगे और laddu आपके हाथों में ना चिपके। इस नए साल में इस नई मिठाई को अपने फैमिली और फ्रेंड्स को बना के ज़रूर खिलाना। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं अगले रविवार।